नमस्कार, आप सभी का स्वागत है exam location यूट्यूब चैनल पर। आज देख सकते हैं हम एक टॉपिक कवर करने वाले हैं। एक टॉपिक क्या बोलें इसको, एक अनुच्छेद बोलेंगे, एक पार्ट बोलेंगे पॉलिटी का, जिसमें से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और हंड्रेड परसेंट हर एक एग्जाम में आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और वो है स्वतंत्रता का अधिकार, यानी कि right to freedom, जिसके अंतर्गत अनुच्छेद 19 से और 22 तक आते हैं। और सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है आर्टिकल नंबर 19(1, यानी कि 19(1। इसमें दोस्तों यहाँ पर छः टोटल फ्रीडम, जो right to freedom के छः कानून दिए गए हैं, वो कौन-कौन से हैं और इनको आप किस तरह से याद कर सकते हैं, इसके लिए मैं आपको एक अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा ताकि आपको समझ में भी आएगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये जो 19(1 है अनुच्छेद, यहाँ से हमेशा क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन इसमें गलती ये करते हैं स्टूडेंट की जो इसमें छः यहाँ पर दिए गए हैं अधिकार स्वतंत्रता, यहाँ पर इनमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि एक नंबर का कौन सा है, चार नंबर का कौन सा है, क्योंकि ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट है और इनमें से एक दे देगा आप कंफ्यूज हो जाओगे और यहाँ पर गलत भी हो जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताता हूँ कि जो हमारा जो माइंड है वो सोचने समझने में इतना समर्थ होता है कि आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। तो आपको कुछ चीज़ें ऐसे अपने माइंड के अकॉर्डिंग ऐसे सेट करनी होती है कि आपके जो माइंड है उसमें एक पिक्चर बनने लग जाती है। तो उसी तरीके से मैं बताता हूँ कि मैंने इनको कैसे याद किया। स्टार्टिंग में मुझे काफ़ी प्रॉब्लम होती थी, तो वही मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। सबसे पहले देखिए, हम देख लेते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से आते हैं, उसके बाद बात करते हैं। सबसे पहला है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यानी कि प्रेस की स्वतंत्रता। उसके बाद आता है शांतिपूर्ण सम्मेलन की स्वतंत्रता। दोस्तों एक बात और है, यहाँ पर कुछ लोग इसको ऐसे बताते हैं कि अनुच्छेद 19(1 में जो है वो प्रेस की स्वतंत्रता है और 19(2 में शांतिपूर्ण सम्मेलन की, जो कि बिल्कुल गलत है। सही यह है कि अनुच्छेद 19(1 इसके अंतर्गत ही ये छः जो स्वतंत्रता है ये शामिल की गई है, तो इनको आप अच्छे से याद रखें। अब बात करते हैं कि कैसे इनको याद कर सकते हैं, कौन-कौन सी है। तो प्रेस की स्वतंत्रता है, शांतिपूर्ण सम्मेलन, संगठन बनाने की स्वतंत्रता, अबाध भ्रमण करने की स्वतंत्रता, भारत के किसी भी क्षेत्र में निवास की स्वतंत्रता और आजीविका व्यापार करने की स्वतंत्रता। अब आपको जब मैं एक्सप्लेन करूंगा तो समझ में आ जाएगा। देखिए सबसे पहली बात, यदि हम कहीं भी जाते हैं, आपको एक कहानी बनानी है अपने माइंड में और आपको ये आसानी से याद हो जाएंगे। अगर हम कहीं भी जाते हैं तो सबसे पहले हमारा काम कहाँ होता है, किसी फंक्शन में या किसी सम्मेलन में जाते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपनी जो ड्रेस होती है उसको तैयार करते हैं। तो क्या करेंगे हम सबसे पहले प्रेस, ड्रेस को क्या करेंगे, प्रेस, स्त्री यानी कि, है ना। तो सबसे पहले प्रेस करेंगे तो नंबर एक पर आ गई प्रेस की स्वतंत्रता, यानी कि वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता।
ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया वाक एवं अभिव्यक्ति की, यानी कि हम अपने विचार अभिव्यक्त कर सकते हैं, बोलने की स्वतंत्रता, इस तरह से हम बोल सकते हैं इसे, इसको बोलते हैं प्रेस की स्वतंत्रता। तो सबसे पहले हम अपने ड्रेस जो है वो प्रेस करेंगे, इस्त्री करेंगे, तो एक नंबर पे हो गया। उसके बाद ड्रेस पहनकर हम कहाँ जाएंगे, जो भी सम्मेलन होगा वो शांतिपूर्ण सम्मेलन होगा, तो उस सम्मेलन में जाएंगे, यानी कि शांतिपूर्ण सम्मेलन की स्वतंत्रता, ये दूसरे नंबर पर आ गया है। अब तीसरा, जब हम किसी भी शादी समारोह सम्मेलन में जाते हैं तो हम सबसे पहले क्या देखते हैं, अरे यार हम तो अकेले हैं यहाँ पर। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अपने फ्रेंड सर्कल को वहाँ पर खोजेंगे और उनके साथ एक गुट बनाएंगे, है ना। तो संगठन यानी कि, है ना, संगठन बनाएंगे कि हमें अपना संगठन बनाएंगे, फिर हम मौज मस्ती करेंगे, जो भी काम करना है। तो संगठन बना लिया, तो तीन नंबर पे हो गया संगठन बनाने की स्वतंत्रता, ये हो गया। अब देखिए संगठन बन गया है, सम्मेलन में पहुंच गए हैं हम। संगठन बनने के बाद क्या करेंगे, हम घूमेंगे, चलो यार इधर घूम के आते हैं, देखते तो सही है क्या क्या है यहाँ पर, क्या नहीं है, है ना। अबाध भ्रमण की स्वतंत्रता, यानी कि स्वतंत्र रूप से कहीं भी घूमने की स्वतंत्रता। तो संगठन बनाने के बाद हम घूमेंगे फिरेंगे, मौज लेंगे, है ना। तो चार नंबर पे हो गया अबाध भ्रमण की स्वतंत्रता। उसके बाद काफ़ी घूम फिर लिए हम, थक जाते हैं, तो एक जगह ढूंढेंगे हम बैठने के लिए। तो भारत के किसी भी क्षेत्र में निवास की स्वतंत्रता, है ना, कहीं भी हम बैठ सकते हैं, निवास कर सकते हैं, यानी कि इसका मतलब ये हो गया निवास करना। तो भारत के किसी भी क्षेत्र में निवास की स्वतंत्रता नंबर पाँच पर आ गया। अब नंबर छः है आजीविका व्यापार करने की स्वतंत्रता। बैठ गए आराम से, सेटल हो गए हैं, घूम फिर लिए, काफ़ी मौज मस्ती कर ली। अब उसके बाद हम बैठकर कुछ भी करें, किसी को कोई मतलब नहीं होता, है ना। तो स्वतंत्र हम कुछ भी करने के लिए वहाँ पर बैठकर आराम से। तो आजीविका और व्यापार करने की स्वतंत्रता, इस तरह से ये छः के छः बिल्कुल सीक्वेंस वाइज आपको याद हो सकते हैं। एक कहानी बन जाती है हमारे माइंड में, जो मैंने आपको बताया, तो आप इससे काफ़ी आसानी से याद कर सकते हैं। आप एक दो बार प्रैक्टिस में लाएंगे इसको तो आपको ये अच्छे से याद हो जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने यहाँ पर कुछ आपको इमेजिनेशन के अकॉर्डिंग आपको कराने का प्रयास किया है। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा। नेक्स्ट देखते हैं स्वतंत्रता का अधिकार में और क्या अनुच्छेद हैं, उनमें क्या दिया गया है। एक है आर्टिकल 20, इसके अकॉर्डिंग अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, यानी कि एक अपराध के लिए एक ही सज़ा हो सकती है, उसको दोबारा नहीं, इस तरह के कानून यहाँ पर शामिल किए गए हैं। ये बेसिकली एग्ज़ाम में कम आता है लेकिन इम्पोर्टेंट है, आ जाता है। एक है आर्टिकल 21, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आर्टिकल 21, और आज के टाइम में ये आर्टिकल 21 है जो, उसमें काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। इसमें से देखिए जीवन का अधिकार है ना, आर्टिकल 21 में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता ये शामिल है। इसके अनुसार यहाँ पर कई चीज़ें शामिल की गई है। जीवन का अधिकार, और निजता का अधिकार, ये जो जीवन का अधिकार है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। निजता का अधिकार, सूचना का अधिकार, निःशुल्क कानूनी सहायता का अधिकार, सोने का अधिकार, इच्छा मृत्यु, यानी कि काफ़ी चीज़ें इसमें शामिल की गई। आर्टिकल 21 में काफ़ी चीज़ें हैं, तो इन सभी को शामिल किया गया है। ये सभी स्वतंत्रता, निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी, ये बाद में जोड़ा गया था। तो इस तरह के कानून यहाँ पर आपको स्वतंत्रता प्रदान करते हैं। इच्छा मृत्यु, यहाँ पर ये भी इम्पोर्टेंट है दोस्तों, इच्छा मृत्यु, क्योंकि यहाँ पर लीगल कर दिया गया है इच्छा मृत्यु को, भारत में पहले नहीं था, तो इसको भी आप याद करें। ये आर्टिकल 21 और आर्टिकल 21 ए, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसमें क्या है, निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा, यानी कि छः से और चौदह वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं उनको निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा दी जाए, इसके अनुसार इक्कीस ए यहाँ पर अनुच्छेद जोड़ा गया। ये मूल संविधान में शामिल नहीं था, इसको बाद में शामिल किया गया। छियासीवां संविधान संशोधन 2002 द्वारा शामिल किया गया। और आर्टिकल 22, इसमें कुछ दशाओं में गिरफ्तारी व निरोध से संरक्षण, गिरफ्तारी से लेकर हैं, जैसे महिलाओं के लिए विशेष होते हैं कि उसको महिला कांस्टेबल ही गिरफ्तार करेगी, छः बजे के बाद नहीं कर सकते हैं आप उसको गिरफ्तार, या फिर आप इसके अंतर्गत और भी काफ़ी दिया गया है, तो इस तरह से है। बाकी जो इम्पोर्टेंट है वो एक तो ये है आर्टिकल 21 ए, एक है आपका 21, आज के टाइम पर ये काफ़ी पूछा जाता है। उसके बाद जो तीसरा इम्पोर्टेंट है वो है 19 1। ये तीन तो आपको अपनी उंगलियों पर याद होने चाहिए और इनमें से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। बाकी जो भी पॉलिटी के और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स होंगे उनको हम ऐसे ही धीरे धीरे छोट शॉर्ट शॉर्ट वीडियो बनाकर कवर करने की कोशिश करेंगे। बाकी आपको कैसी लगी वीडियो ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हमारे प्रयास कैसा लगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर पसंद आया हो तो, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट बेहतरीन इन्फॉर्मेशन के साथ में। धन्यवाद।